Hello friends, welcome to SSC maker. दोस्तों आज की इस वीडियो में हम जनरल अवेयरनेस की इंपॉर्टेंट टॉप 20 एमसीक्यू डिटेल में डिस्कस करेंगे। यह जनरल अवेयरनेस की सीरीज़ का Part-204 है, जो कि आपके आने वाले railway NTPC, group D, SSC CGL, CHSL, MTS bank और ऑल एग्जाम्स के लिए हेल्पफुल है। ये क्वेश्चन हर कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में बार बार पूछे जाते हैं और बार बार रिपीट होते हैं। सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, इसलिए वीडियो अंत तक जरूर देखिएगा और सभी क्वेश्चन से रिलेटेड फैक्ट भी जानेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा फर्स्ट क्वेश्चन। उससे पहले दोस्तों आज का थॉट जान लेते हैं। One of my favourite, work hard so silently that success may make a noise. दोस्तों इसका मतलब ये है कि मेहनत इतनी खामोशी से करो कि कामयाबी जो है शोर मचा दे। तो चलिए चलते हैं हमारे फर्स्ट क्वेश्चन पर। हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, किसी राज्य के राज्यपाल द्वारा जारी ऑर्डिनेंस का अनुमोदन होना आवश्यक है। बताइए दोस्तों किसके द्वारा? तो दोस्तों वह है राज्य की विधायिका द्वारा। दोस्तों संविधान के अनुच्छेद 213 के 2 का के तहत जो है राज्यपाल द्वारा जारी अध्यादेश यानी ऑर्डिनेंस का विधायिका के पुनः समवेत होने से 6 सप्ताह की अवधि में विधायिका द्वारा अनुमोदन आवश्यक है, अन्यथा जो है दोस्तों वह जो है प्रवर्तन में नहीं रहेगा। याद रखिएगा दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद राज्यपाल को अध्यादेश जारी करने की शक्ति प्रदान करता है? तो दोस्तों वह है अनुच्छेद 213। दोस्तों भारतीय संविधान के अनुच्छेद 213 के 1 के अनुसार, ठीक है, उस समय को छोड़कर जब किसी राज्य की विधानसभा सत्र में है या विधान परिषद वाले राज्य में विधानमंडल के दोनों सदन सत्र में हैं, और यदि किसी समय राज्यपाल को लगता है कि ऐसी परिस्थितियां विद्यमान हैं जिसके कारण तुरंत कार्यवाही आवश्यक है, तो वह जो है दोस्तों अध्यादेश प्रख्यापित कर सकेगा। और इस अध्यादेश को जो है दोस्तों राज्य विधानमंडल के पुनः समवेत होने पर उससे स्वीकृति मिलना आवश्यक है, अन्यथा दोस्तों विधानमंडल के पुनः समवेत होने के 6 सप्ताह के बाद उसकी जो वैधता है समाप्त हो जाती है। याद रखिएगा दोस्तों, ये कहता है अनुच्छेद 213 का 1। और दोस्तों ये वीडियो कैसा लगा बताइएगा ज़रूर। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो SSC MAKER को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब करें एंड शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जब तक ही व्यक्ति को दो या अधिक राज्यों का राज्यपाल नियुक्त किया जाता है तो उस राज्यपाल को संदेह उपलब्धियां और भत्ते होंगे। बताइए दोस्तों किसके अनुसार? तो दोस्तों वह जो है होंगे, इसे उन राज्यों के बीच ऐसे अनुपात में आवंटित किया जाएगा, ठीक है, जैसा राष्ट्रपति आदेश द्वारा अवधारित करें। ओके दोस्तों, दोस्तों भारतीय संविधान के भाग, ठीक है, 6 के तहत अनुच्छेद 158 तीन का के अंतर्गत यह प्रावधान किया गया है कि जब एक ही व्यक्ति को दो या अधिक राज्यों का राज्यपाल नियुक्त किया जाता है तो उसे संदेह उपलब्धियां और भत्ते उन राज्यों के बीच ऐसे अनुपात में आवंटित किया जाएगा जैसा राष्ट्रपति आदेश द्वारा अवधारित करे। याद रखिएगा दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, केंद्र शासित प्रदेश लद्दाख का प्रथम लेफ्टिनेंट गवर्नर किसे नियुक्त किया गया है? तो दोस्तों वह थे राधा कृष्ण माथुर। दोस्तों संघ राज्य क्षेत्र लद्दाख का जो प्रथम लेफ्टिनेंट गवर्नर यानी उपराज्यपाल था, ठीक है, उसके रूप में पूर्व मुख्य सूचना आयुक्त कौन थे? राधा कृष्ण माथुर, इनको नियुक्त किया गया था। याद रखिएगा दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, राज्य सरकार का कार्यकारी अध्यक्ष या संवैधानिक प्रमुख कौन है? तो दोस्तों वह है राज्यपाल। दोस्तों संविधान के अनुच्छेद एक सौ चौवन वन के अनुसार जो है राज्य की कार्यपालिका शक्ति जो है राज्यपाल में निहित होगी, जिसका प्रयोग वह इस संविधान के अनुसार स्वयं या अपने अधीनस्थ अधिकारियों के द्वारा करेगा और इस प्रकार जो है राज्य सरकार का संवैधानिक अध्यक्ष राज्यपाल होता है। याद रखिएगा दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के निम्न अनुच्छेदों में से किस एक के अधीन राज्यपाल राष्ट्रपति के विचार के किसी विधेयक को आरक्षित रख सकता है? बताइए दोस्तों कौन सा अनुच्छेद है वह? तो दोस्तों वह है अनुच्छेद 200। दोस्तों अनुच्छेद 200 के अनुसार जो है राज्य विधानमंडल के दोनों सदनों से पारित विधेयक जो है राज्यपाल के समक्ष प्रस्तुत किए जाने पर राज्यपाल उस पर अपनी सहमति देने या रोकने के अतिरिक्त विधेयक को राष्ट्रपति के विचारार्थ आरक्षित रख सकता है। और दोस्तों अनुच्छेद 201 जो है इसमें राष्ट्रपति ऐसे आरक्षित विधेयक पर विचार करता है और अपनी अनुमति देता है या रोक लेता है। याद रखिएगा दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, भारत के सर्वोच्च न्यायालय ने किस वर्ष में न्यायाधीशों को नियुक्ति के लिए कॉलेजियम व्यवस्था को अपनाया था? तो दोस्तों वह है 1993। दोस्तों भारत के सर्वोच्च न्यायालय ने न्यायाधीशों की नियुक्ति के लिए 1993 में कॉलेजियम व्यवस्था को अपनाया था। और दोस्तों 1993 में अधिकतम सॉरी अधिवक्ता बनाम भारत संघ मामले में उच्चतम न्यायालय द्वारा न्यायाधीशों की नियुक्ति के लिए कॉलेजियम की स्थापना का जो है निर्णय दिया गया। याद रखिएगा दोस्तों। और दोस्तों ये वीडियो शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। आप सभी जानते हैं sharing is the best way of learning, तो शेयर ज़रूर करें। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं।
हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, उच्चतम न्यायालय ने निम्नलिखित में से किस मामले में पाया कि केंद्रीय अन्वेषण शाखा एक पिंजरा बिंद सॉरी पिंजरा बंद होता है? तो दोस्तों वह था कोयला आवंटन घोटाला वाद। दोस्तों उच्चतम न्यायालय ने कोयला आवंटन घोटाला वाद की सुनवाई के दौरान सीबीआई को पिंजरा बंद तोता की संज्ञा दी थी। याद रखिएगा दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, किस कानून के अंतर्गत यह विहित है कि भारत के उच्चतम न्यायालय की संपूर्ण कार्यवाही अंग्रेजी भाषा में होगी? तो दोस्तों वह है भारतीय संविधान के अनुच्छेद 348 द्वारा। दोस्तों भारतीय संविधान के अनुच्छेद 348 में उच्चतम न्यायालय और उच्च न्यायालयों में और अधिनियमों, विधेयकों, इन सब के लिए जो है दोस्तों प्रयोग की जाने वाली भाषा के संबंध में उपबंध किया गया है और इसमें स्पष्ट उल्लेख है कि इस भाग के पूर्वगामी उपबंधों में किसी बात के होते हुए भी जब तक संसद विधि द्वारा अन्यथा उपबंध ना करे तब तक उच्चतम न्यायालय जो है और प्रत्येक उच्च न्यायालयों में सभी कार्यवाही जो है अंग्रेजी भाषा में होगी। याद रखिएगा दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, लोकहितवाद यानी मुकदमे की संकल्पना का उद्गम देश कौन सा है? तो दोस्तों वह है यूएसए। दोस्तों लोकहितवाद यानी मुकदमे की संकल्पना का उद्भव जो है यूएसए यानी अमेरिका से हुआ है। याद रखिएगा दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पीआईएल क्या है? बताइए दोस्तों क्या है यह, इसका संपूर्ण रूप बताना है। तो दोस्तों वह है पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन। दोस्तों पीआईएल जिसका पूर्ण रूप है पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन यानी जनहित याचिका। दोस्तों जनहित याचिका उच्च न्यायालयों और उच्चतम न्यायालय दोनों में प्रस्तुत की जा सकती है। याद रखिएगा दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, भारतीय न्यायिक व्यवस्था में जब जनहित याचिका को शामिल किया गया उस समय भारत के मुख्य न्यायाधीश कौन थे? तो दोस्तों उनका नाम है वाई पी चंद्रचूड़। दोस्तों भारतीय न्यायिक व्यवस्था में सर्वोच्च न्यायालय की पहल पर जनहित याचिकाओं यानी पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन की शुरुआत हुई और इसके तहत दोस्तों नागरिक समाज का कोई व्यक्ति या समूह जनहित के मामलों में न्यायिक उपचार प्राप्त करने हेतु न्यायालय की शरण ले सकता है। और दोस्तों सर्वप्रथम जो है यानी सबसे पहले सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश जो थे उनका नाम था पी एन भगवती। इनके द्वारा दोस्तों 1979 में हुसैनारा खातून केस में जनहित याचिका स्वीकार की गई थी। ठीक है, इस याचिका को जो है पुष्पा कपिला हिंगोरानी इन्होंने दाखिल किया था। और दोस्तों इन्हें जो है जनहित याचिका की माता के नाम से भी जाना जाता है, यानी मदर ऑफ पीआईएल।
दोस्तों उल्लेखनीय है कि जिस समय जो पी एन भगवती थे इन्होंने यह याचिका स्वीकार की थी, उस समय वे जो है दोस्तों सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश थे, ना कि मुख्य न्यायाधीश। और दोस्तों सर्वोच्च न्यायालय में न्यायाधीश के रूप में इनकी नियुक्ति जो है दोस्तों कब हुई थी? तो थी वह हुई थी दोस्तों सत्रह जुलाई, ठीक है, 1973 को। जबकि दोस्तों जो मुख्य न्यायाधीश हैं उनके रूप में इनका कार्यकाल था 12 जुलाई 1985 से लेकर 20 दिसंबर 1986 तक। और दोस्तों जनहित याचिका स्वीकार करने के समय जो है वाई पी चंद्रचूड़, जिनका कार्यकाल था 20 फरवरी 1978 से लेकर, ठीक है, 11 जुलाई 1985 तक। दोस्तों ये जो है सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश थे, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, उच्चतम न्यायालय मामलों की सुनवाई नई दिल्ली में करता है परंतु किसी अन्य स्थान पर भी सुनवाई कर सकता है। तो दोस्तों वह करता है राष्ट्रपति के अनुमोदन से। दोस्तों संविधान के अनुच्छेद 130 के अनुसार उच्चतम न्यायालय दिल्ली में अथवा ऐसे अन्य स्थान या स्थानों में अधिविष्ट होगा जिन्हें भारत का मुख्य न्यायाधीश राष्ट्रपति के अनुमोदन के समय समय पर नियत करें। ठीक है, राष्ट्रपति के अनुमोदन से जो है समय समय पर नियत करें, याद रखिएगा दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, भारत के नीचे दिए गए न्यायालयों में से किसे या किन्हें अभिलेख न्यायालय माना जाता है? तो दोस्तों वह कहलाते हैं उच्च न्यायालय और उच्चतम न्यायालय को। दोस्तों भारतीय संविधान के अनुच्छेद वन ट्वेंटी नाइन के तहत जो है उच्चतम न्यायालय को और अनुच्छेद 215 के तहत जो है दोस्तों उच्च न्यायालय को अभिलेख न्यायालय यानी कोर्ट ऑफ रिकॉर्ड्स का दर्जा प्रदान किया गया है, याद रखिएगा दोस्तों। और दोस्तों ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस और क्वेश्चन के लिए SSC MAKER को आप अपने दोस्तों के साथ लाइक कीजिए, सब्सक्राइब करें एंड शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। हर सोशल साइट्स पेज पे कीजिए ताकि आपके साथ साथ दूसरों की भी हेल्प हो सके, तो दूसरों की भी हेल्प कीजिए दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, भारत में संविधान की मूल संरचना यानी बुनियादी ढांचा के सिद्धांत का स्रोत क्या है? तो दोस्तों वह है न्यायिक व्यवस्था, सॉरी व्याख्या। दोस्तों केशवानंद भारती बनाम भारत संघ के वाद में न्यायमूर्ति सीकरी ने संविधान की मूल संरचना यानी बुनियादी ढांचा के सिद्धांत की व्याख्या की, जिसका अनुमोदन जो है मिनर्वा मिल्स के वाद में किया गया। याद रखिएगा दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, देश के किसी भी न्यायालय में चल रहे वाद को अन्यत्र भेजने का अधिकार किसके पास है? तो दोस्तों वह है सर्वोच्च न्यायालय के पास। दोस्तों देश के किसी भी न्यायालय में चल रहे वाद की सुनवाई किसी अन्यत्र स्थान पर किए जाने का निर्देश देने का जो अधिकार है दोस्तों वह है सर्वोच्च न्यायालय के पास। और ये कहता है दोस्तों अनुच्छेद 139 का, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं।
हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन से मामले उच्च न्यायालय और उच्चतम न्यायालय की अधिकारिता में आते हैं? तो दोस्तों वह है मूल अधिकारों का प्रवर्तन। दोस्तों संविधान के भाग तीन में वर्णित नागरिकों के मूल अधिकारों की रक्षा का अनन्य अधिकार संविधान द्वारा उच्चतम और उच्च न्यायालय को दिया गया है। और दोस्तों उच्चतम न्यायालय अनुच्छेद 32 के तहत और उच्च न्यायालय अनुच्छेद 226 के तहत मौलिक अधिकारों की बहाली के लिए जो है बंदी प्रत्यक्षीकरण, परमादेश, ठीक है, प्रतिषेध, उत्प्रेक्षण और अधिकार की जो परीक्षा संबंधी रिट है निकाल सकते हैं। और दोस्तों याद रखिएगा ये जो है कौन से मामले उच्च न्यायालय और उच्चतम न्यायालयों की अधिकारिता में आते हैं, याद रखिएगा दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मैं भारत के संविधान के प्रति सच्चा विश्वास और सच्ची निष्ठा रखूंगा, भारत की संप्रभुता और अखंडता को बनाए रखूंगा, अपने पद के कर्तव्यों का निर्वहन करूंगा। दोस्तों ये जो है संविधान और कानून की रक्षा करूंगा, ये शपथ जो है किसके द्वारा दी जाती है बताइए? तो दोस्तों वह है भारत के मुख्य न्यायाधीश द्वारा। दोस्तों शपथ का जो प्रारूप है संविधान की अनुसूची तीन के तहत जो है उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीशों और भारत के नियंत्रक महालेखा परीक्षक द्वारा ली गई शपथ का है, याद रखिएगा दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सर्वोच्च न्यायालय में न्यायाधीश नियुक्त होने के लिए व्यक्ति को कम से कम कितने वर्ष उच्च न्यायालय का एडवोकेट होना चाहिए? तो दोस्तों वह है दस वर्ष। दोस्तों संविधान के अनुच्छेद 124 के तहत उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति होती है और उच्चतम न्यायालय का प्रत्येक न्यायाधीश राष्ट्रपति द्वारा नियुक्त किया जाता है। दोस्तों राष्ट्रपति जो है उच्चतम न्यायालय या उच्च न्यायालयों में किसी भी न्यायाधीश की नियुक्ति भारत के मुख्य न्यायाधीश की राय के अनुरूप करेगा। दोस्तों अनुच्छेद 124(3 के अनुसार जो है उच्चतम न्यायालय में न्यायाधीशों की नियुक्ति के लिए निम्नलिखित योग्यता होनी चाहिए, वो कौन कौन सी है? तो दोस्तों वह है, वह जो है भारत का नागरिक हो। सेकंड, एक या अधिक उच्च न्यायालय का कम से कम पाँच वर्ष तक न्यायाधीश रहा हो। या फिर दोस्तों थर्ड है, एक या अधिक उच्च न्यायालय में कम से कम दस वर्ष तक अधिवक्ता रहा हो। या फिर फोर्थ, वह राष्ट्रपति की राय में पारंगत विधिवेत्ता हो। याद रखिएगा दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हमारा लास्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, भारत का उच्चतम न्यायालय कानून या तथ्य के मामले में राष्ट्रपति को परामर्श देता है, बताइए दोस्तों किसके कहने पर? तो वह है तभी जब वह ऐसे परामर्श के लिए कहता है।
दोस्तों, अनुच्छेद 143 वन के अनुसार जो है भारत का उच्चतम न्यायालय कानून या तथ्य के मामले में राष्ट्रपति को परामर्श देता है, जब राष्ट्रपति जो है उससे ऐसे परामर्श के लिए कहता है। याद रखिएगा दोस्तों। तो दोस्तों ये थे जनरल अवेयरनेस के important top 20 MCQ, most important questions. I hope ये वीडियो आपको पसंद आया है। ये वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। पसंद आया तो अपने स्टडी रिलेटिव ग्रुप में शेयर ज़रूर करें और SSC MAKER को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। आज के लिए बस इतना ही। थैंक यू सो मच दोस्तों।